ओके, एजुकेशन की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए एजुकेशन पॉलिसी में, एजुकेशन सिस्टम में समय समय पर अमेंडमेंट होते रहे और मैं इस बात को मानता हूं कि हाँ, अमेंडमेंट होते भी रहने चाहिए, लेकिन अगर अमेंडमेंट से क्वालिटी की एजुकेशन इम्प्रूव होने के बजाय क्वालिटी और ज़्यादा घट जाए तो मैं समझता हूं कि उस अमेंडमेंट को री अमेंडमेंट भी कर लेना चाहिए। आज की इस वीडियो में मेरा एजुकेशन से रिलेटेड एक टॉपिक है कि जो हमारे ट्वेल्थ क्लास तक के स्कूल्स हैं उनका जो नया सेशन शुरू होता है वो मार्च या अप्रैल से शुरू होता है। सीबीएसई का ये पहले से होता रहा है और मैं चूंकि यूपी बोर्ड से बिलोंग करता हूं तो यूपी बोर्ड में पहले हम देखते थे कि जुलाई से सेशन शुरू होता था और वो जो सेशन शुरू होता था वो बहुत अच्छा होता था, लेकिन अब यूपी बोर्ड वालों ने भी सीबीएसई को देखते हुए अमेंडमेंट किया और सेशन को शुरू कर दिया मार्च और अप्रैल से। देखिए, जब बच्चा पहले क्लास की पढ़ाई करके एग्ज़ाम देकर पूरी तरह से फेड अप हो चुका होता है, उसके तुरंत बाद आप कह रहे हैं कि नया सेशन शुरू होगा, बच्चे को फील ही नहीं बन पाता, बच्चे वो मेंटली प्रिपेयर्ड ही नहीं हो सकता हो पाता कि मैं नई क्लास में जाऊं। दूसरा पॉइंट क्या होता है कि पब्लिकेशंस जो पब्लिश जो बुक्स लाते हैं वो बुक्स भी बच्चों के लिए पूरी तरह से अवेलेबल नहीं हो पाती हैं। पंद्रह बीस दिन या एक दो महीने तक भी वो पूरी किताब नहीं हो पाती हैं कई स्कूलों में। मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कुछ स्कूलों में ये चीज़ें होती हैं। और जो सरकारी स्कूल होते हैं जहाँ पर सरकार की तरफ से बच्चों को किताब दी होती दी जाती है, वो बुक्स भी अवेलेबल नहीं हो पाती हैं कई बार। और इसके अलावा देखिए, बोर्ड एग्जाम्स चल रहे हैं, पूरा स्कूल बोर्ड के एग्जाम्स को मेंटेन कराने के लिए, मतलब कंडक्ट कराने के लिए पूरी व्यवस्था बनाए हुए हैं, वहाँ पर नया सेशन चलाना इतना अच्छा मतलब पॉसिबल नहीं हो पाता, और चला भी दें तो इतनी अच्छी तरीके से उस पर फोकस नहीं कर पाते हैं। नेक्स्ट बात क्या है कि टेंथ क्लास के एग्ज़ाम चल रहे हैं या हो भी गए हैं तो मैं मानता हूं कि अभी उनका रिजल्ट नहीं आया है, तो फिर नया सेशन कैसे चल सकता है? नया सेशन एक्चुअल में चलता है जुलाई से ही। बाकी ये दो तीन महीने जो होते हैं, मार्च, अप्रैल, मई, ये मैं समझता हूं कि इसमें पढ़ाई आप कहें कि हम पढ़ा रहे हैं, लेकिन बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ाई नहीं चल पाती है। और यदि जुलाई जुलाई से ही सेशन शुरू होता है तो जुलाई से सेशन शुरू होकर उसके बाद मार्च तक पढ़ाई बहुत बढ़िया तरीके से की जा सकती है और अप्रैल में आप एग्जाम करा सकते हैं, मई में रिजल्ट आउट कर सकते हैं। एक महीने की छुट्टी करने के बाद फिर से जुलाई में बच्चों को बहुत बढ़िया तरीके से एंथुसियाज्म से आ, नया सेशन शुरू करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो मेरा मानना है कि जो सेशन है वो जुलाई से शुरू होना चाहिए। और यदि आप स्टूडेंट्स हैं और ऐसा महसूस करते हैं, मेरी बात से सहमत हैं, या फिर आप गार्जियंस हैं, बच्चों स्टूडेंट्स के गार्जियन हैं, तो आप मेरी बात से कितना सहमत होते हैं, या फिर आप टीचर्स हैं तो एक टीचर होने के नाते आप मेरी बात से कितना सहमत होते हैं, इसके बारे में कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। और यदि मेरी बात अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो शेयर कीजिएगा और इस बात को आगे तक फैलाइएगा। Thank you very much, have a good day.